यदि आप अपने खुद का बिजनस शुरू करने जा रहे हैं तो आपको ये प्लान करना पड़ेगा कि व्यापार को शुरू करने के लिए शुरू आत में कितने रुपियों के जरुरत होगी और लगातार बिजनस को सुचारू रूप से चलाने के लिए कितने रुपियों के सकते हैं तो छोटे व्यापारियों के लिए सलाह अधिकतर देखा गया है कि छोटे व्यापारिय अपने personal finance से जुड़े मसलों को अंदेखा कर देते हैं या यह सोचते हैं कि बाद में देख लेंगे ऐसा करके वो अपने लिए काफी रिस्क ले लेते हैं जिससे आने वाले समय में उनके बिजनेस के लिए निर्ने घातक साबित होता है उनका ज्यादा ध्यान बिजनेस से जुड़े वित्य मसलूप पर होता है ये वे मान लेते हैं कि बिजनेस अच्छा चलेगा तो उनकी personal responsibilities अपने आप पूरी हो जाएंगी ऐ ऐसे में बिजनेस के जोखिम से जुड़े पहलूओं को भी नजर अंदाज करते हैं यदि आप छोटे व्यापारी हैं और आपने अपने बिजनेस और personal finance को अलग-अलग नहीं कर रखा है तो ये मान कर चलिए कि बिजनेस में दिक्कत आने पर आपके personal finance पर असर पढ़ना त जब भी आप अपने बिजनेस प्लानिंग करें तो आपके business goals होने चाहिए जो personal goals के लिए भी मददगार हों जिससे आप दोनों क्षेत्रों में अपनी वित्यस्तिति अच्छी तरह मयनेच कर सकें इसके लिए इन बुनियादी बातों का ध्यान रखना चाहिए चलिए जानत आप जो business शुरू किये होते हैं वो भी loan पर आधारित होते हैं यदि आपका अपने खर्चों में cash लेंदेन पर नियंतरन नहीं है या personal वो business के खर्चों को अलग नहीं रखा है तो business से related खर्चों के लिए आपको savings में से पैसे निकालने पड़ सकते हैं ये अच्छी बात नह रिस्क के लिए उचित बीमा कबर लें आपको अपने जीवन स्वास्ति और दुरगटना जैसी निजी रिस्क के अलावा business में आग चोरी कर्मचारियों के लिए विश्वास घा, accident आधी जोखिमों को आसामना करना पड़ सकता है वहीं आपको यदि कुछ हो गया तो लेंद क्लेम की राशी पर जीवन साथी और बच्चों के अलावा कोई अन्य दावा नहीं कर सकेगा परिवार के लिए उचित बीमा कबर लें इससे आपात स्तिती आने पर business वित्य रूप से प्रवावित नहीं होगा और आपकी personal समश्या भी सुलच जाएगी तीसरा कर्मचारियो की प्रेड़नाम बिलती रहेगी अगले साल वेतन बढ़ाया भी जा सकता है बिजनेस अच्छा चला तो खुद को बोनस भी दे सकते हैं बिजनेस से समद्धित हर तरह की गतिवीदियों की प्लानिंग पहले से बना कर चले हैं इससे आपको personal finance की planning में भी मदद मिलेगी मासि सिकाए और खर्च मालूम होने से आप अपनी बचत का personal finance के लिए प्रभावी तरीके से यूज कर पाएंगे चौथा accountant और advisor में फर्क समझें हर professional के पास अपने खाख शेत्र की expertise होती है और एक विक्ति सभी शेत्रों का expert नहीं हो सकता Chartered accountant जहां आपकी खाते को manage करने corporate act audit आदी में आपकी help कर सकता है वहीं एक finance planner, risk management, investment planning आदी में आपका मारकदर्शन कर सकता है ये दोनों ही अलग-अलग area के expert होते हैं इसलिए कौन सी सला किस expert से लेनी है ये मालूम होना चाहिए यदि आप सही answer चाहते हैं तो सही व्यक्ति से question करें क्योंकि कई बार सही जवाब ना मिलने पर आप कही तरह की गलतियां करवेटते हैं पांचवा funding options बिजनिस को आगे बढ़ाने का स्रोथ अपने व्यावसाई की financial ज़रुतों को पूरा करने के लिए funding विशलेशन करें आजकल start-up funding के कई नए सारे स्रोथ उपलब दें जैसे angel investors, venture capital fund, crowd funding आती financial ज़रुतों का चुनाव कर लेने के बाद funding या लोन के लिए आविदन करें और funding की प्रक्रिया को ध्यान से समझे funding से समदित सभी documents और business plan का समय रहते इंतजाम करें जिससे आप अपने business को बिना किसी financial समश्या के रफतार दे सको आपके business का सच्चा साथी